नमस्कार दोस्तों, AKV technical में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। तो ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये स्ट्रेंजर का हमारे पास एक Audio amplifier है और यहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है दोस्तों। और अभी जो है ये ख़राब है दोस्तों। इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसमें जो है लाइन हम देते हैं दोस्तों तो हमिंग साउंड आता है, ऑडियो नहीं आ रहा, हमिंग साउंड ही आ रहा है सिर्फ। जिस तरह से हम DC voltage को अगर स्पीकर में डाल दें तो किस तरह से आवाज़ आता है, उसी तरह का इसमें हमिंग साउंड आ रहा है, यानी कि एम्पलीफाई नहीं हो रहा। तो इसे आज हम लोग रिपेयर करना सीखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बैक पार्ट को पहले हम लोग यहाँ से खोल लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर में क्या फॉल्ट है। खुल चुका है और इसमें देखिए एक तार जो है वो कटा हुआ है, शायद इसी का फॉल्ट हो। तो हम इसे जोड़ कर देख लेते हैं। पहले हम यहाँ पे जोड़ लेते हैं इसे और बजाकर टेस्ट करते हैं इसमें लाइन भी आ रहा है या नहीं आ रहा, वो भी हमें देखना होगा। तो अभी इसमें हम लाइन देते हैं दोस्तों। ये रहा इसका प्लग दोस्तों, प्लग को हम लगाते हैं लाइन में। तो यहाँ पे देखिए वाइब्रेशन का आवाज़ सुनाई दे रहा होगा, यानी कि हमारा अब इनपुट भी देख के देख लेते थे दोस्तों यहाँ पे कि हमारा यहाँ पे जो है यहाँ पे ऑडियो आ रहा है कि नहीं। ये हम यहाँ पे ये डालेंगे, यहाँ पे इसका ऑडियो है जो दोस्तों वो यहाँ पे सही से नहीं आ रहा। देखिए यहाँ पे भर भर करना चाहिए, आवाज़ आना चाहिए, लेकिन हमिंग का साउंड आ रहा। तो अभी हम पहले इसका जो सेक्शन है ये दोस्तों, इसे पहले हम बाहर करते हैं, खोलकर अलग करते हैं। अभी इसका इसे बंद कर देते हैं और यहाँ से खोलकर इसे अलग करते हैं। तो दोस्तों इसका सर्किट जो है वो देखिए निकलने वाला है। ये रहा इसका सर्किट बोर्ड। ये है जो दोस्तों, ये इसका एम्पलीफायर सेक्शन है, ठीक है। और ये प्री एम्पलीफायर सेक्शन है जहाँ से हम वॉल्यूम और बास ट्रेबल को कंट्रोल करते हैं। तो ये एम्पलीफायर सेक्शन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है क्योंकि ये हमिंग आवाज़ आ रहा है और यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस भी हीट हो रहा है। तो ये सर्किट को हम यहाँ से खोल लेते हैं।
और ये जो ट्रांजिस्टर है दोस्तों इसे हमें चेक करना पड़ेगा। तो दोस्तों अगर ट्रांजिस्टर को इसी में लगाकर चेक करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, अगर निकाल कर चेक करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो हम अभी यहाँ पे लगाकर चेक करते हैं। इसमें लाइन नहीं देना दोस्तों, सिर्फ कंटिन्यूटी चेक करना है। तो मीटर का रीडिंग देखिएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ठीक है, और इधर से जब चेक करते हैं तो ये ठीक है। और कलेक्टर टू इमीटर देखिए दोस्तों, ये जो ट्रांजिस्टर है वो शॉर्ट है, ठीक है। और ये भी जो है देखिए, ये दोनों शॉर्ट है। तो ये ट्रांजिस्टर का नंबर है दोस्तों 122 है और एक 127 है। तो ये दोनों ट्रांजिस्टर को बदलना पड़ेगा। यही इसी दोनों ट्रांजिस्टर शॉर्ट होने की वजह से यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है दोस्तों, ये सप्लाई वाला रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा हीट हुआ है, लेकिन इसे बदलने की ज़रूरत नहीं है। हम ये दोनों को बदलेंगे तो ये हमारा जो है audio amplifier जो है वो सही हो जाएगा। तो इसे बदलने के बाद हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ये जो सेपरेटर है दोस्तों, इसका यूज ज़रूर करना है, नहीं तो ट्रांजिस्टर हमारा शॉर्ट हो जाएगा। तो ये देखिए ट्रांजिस्टर हमारा खुल ही चुका है। तो दोस्तों ये रहा हमारा ट्रांजिस्टर, एक है TIP 127 122। तो इसे अभी हम पहले चेक कर लेते हैं, उसके बाद हम लगाएंगे। तो इसे भी हम लोग उसी तरह से चेक करेंगे, मैं अभी दिखाता हूँ आपको। तो मीटर को कंटिन्यूटी में लगाएंगे दोस्तों, और यहाँ पे देखिए ये वाला जो किनारा होता है ये हमारा बेस होता है, और इस तरह से रखेंगे और बारी बार इसे दोनों पिनों में हम चेक करेंगे और मीटर को भी हम लोग देखेंगे। और एक बार इधर से रखेंगे, देखिए ये ट्रांजिस्टर हमारा सही है। उस तरह उसमें क्या हो रहा था कि इधर से हम लोग चेक कर रहे थे तो वो नहीं बता रहा था, ठीक है। और यहाँ पे देखिए ये रेजिस्टेंस बता रहा है, यानी कि हमारा ट्रांजिस्टर सही है। और पुराने वाले में जो है ये वाला जो ट्रांजिस्टर है दोस्तों, इसमें देखिए यहाँ पे हम जब चेक करेंगे तो ये शॉर्ट बताएगा 0 0, ठीक है। तो इस तरह से ट्रांजिस्टर भी हमारा सही है। तो हम ट्रांजिस्टर को लगाकर चेक करते हैं क्या पोजीशन है। तो ट्रांजिस्टर को लगाना बहुत ही आसान है दोस्तों। जो ट्रांजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ था, जैसे 127 यहाँ पे लगा हुआ था और 122 यहाँ पे लगा हुआ था, तो उसी तरह से हम यहाँ पे इसे लगाएंगे दोस्तों। तो ट्रांजिस्टर को हमने लगा दिया दोस्तों। अब हम इसे सोल्डिंग कर लेते हैं। और यहाँ पे जो सेपरेटर दिया हुआ था दोस्तों, इसे लगाना आप मत भूलिएगा, नहीं तो ट्रांजिस्टर जो है हमारा शॉर्ट हो जाएगा। इसे लगाने के बाद ये रेजिस्टेंस को भी हम चेक कर लेंगे, क्योंकि ये जो रेजिस्टेंस है वो लोड रेजिस्टेंस है, इसी के थ्रू ये दोनों ट्रांजिस्टर में पावर जाता है। तो दोस्तों हमने यहाँ पे ये ट्रांजिस्टर को लगा दिया है और सोल्डिंग भी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, लाइन देकर इसे चेक करेंगे ऑडियो इसमें आ रहा है या नहीं। तो लाइन हमने दे दिया दोस्तों, देखिए अभी देखिए आवाज़ जो है ऑडियो सही आ रहा है दोस्तों। अभी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। जैसे मैं ये देखिए आवाज़ सुनाई दे रहा होगा आपको, इसी को ऑडियो बोलते हैं, ठीक है। सटाने से इस तरह का आवाज़ आना चाहिए, देखिए, है ना। तो दोस्तों इसका सारा सेटिंग को हमने लगा दिया है। अब फिर से मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए ये यहाँ पे छुएगा तो देखिए इस तरह का हमिंग का साउंड आएगा। तो हमिंग का साउंड आएगा यानी कि आपका ऑडियो सेक्शन सही है दोस्तों, ठीक है। इस तरह से भर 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 आवाज़ करेगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों मेरे चैनल को।